हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल स्टडी mafia पे। तो आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्लास फोर की साइंस की बुक का chapter number nine solid liquid and gas के Objective Type Question. मैंने इससे पहले इसके पार्ट वन पार्ट टू बना दिया। आपने अगर पार्ट वन पार्ट टू नहीं देखे हैं तो जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आ रहा है, जो ब्लू ब्लू लाइन है, उसको क्लिक करके आप मेरी वो वाली वीडियोस देख पाएंगे। और मैंने इससे पहले चैप्टर वन से लेकर एट तक की, उससे भी पहले, इससे पहले चैप्टर वन से लेकर एट तक की सारी वीडियोस डाल दी हैं। उन्हें देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तभी विदाउट डिले अपनी इस चैप्टर और के Objective Type Question check point two को शुरू करते हैं। A process in which a solid changes into liquid is known as, मतलब वैसा प्रोसेस जिसमें Solid liquid में चेंज हो जाता है उसको क्या कहते हैं? उसको हम लोग कहते हैं, बताओ भाई सभी लोग बताओ। वेरी गुड, इसका आंसर होगा मेल्टिंग। ठीक है, क्यों? क्योंकि Solid, Solid मान लो चलो हमारा एक आइस है, ठीक है, Solid में आप लोग क्या मानो, एक हमारा आइस है, आइस, आइस क्यूब है, ये मान लो क्या है हमारा आइस, लिख देता हूँ आइस क्यूब, आइस क्यूब, ठीक है। और इसको हमने किसमें चेंज कर दिया, ये देखो भाई, इसको हमने चेंज कर दिया भाई, आ, हमारा ये ग्लास है, हमने इसको वाटर में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है, हमने इसको वाटर में कन्वर्ट कर दिया, तो ये हमारा जो Solid आइस क्यूब था ये किसमें कन्वर्ट हो गया, ये कन्वर्ट हो गया वाटर में, इसमें कन्वर्ट हो गया वाटर में। हमारा जो आइस क्यूब था वो वाटर में कन्वर्ट हो गया, तो आइस वाटर में कन्वर्ट हुआ तो उसको क्या मेल्ट किया गया होगा, उसको क्या हुआ होगा, क्या क्या होगा, मेल्ट किया होगा। तो यहाँ पे आंसर पहला में हम क्या डाल देंगे, हम डाल देंगे आंसर मेल्टिंग, ठीक है, मेल्टिंग। नेक्स्ट है dash is a reverse of melting. कौन सा ऐसा चीज़ है जो मेल्टिंग की रिवर्स होती है? तो मेल्टिंग में ये Solid liquid में चेंज होता है, तो अब इसका उल्टा क्या होगा, liquid Solid में चेंज होगी। तो इसकी सभी लोग आंसर बताओ भाई, फिर मैं भी बताता हूँ। पाँच सेकंड का टाइम है, सोच के बताओ। Your time started now. One two three four five. इसका आंसर होगा भाई फ्रीजिंग। क्या होगा इसका आंसर? फ्रीजिंग, ठीक है, फ्रीजिंग इसका फाइनल आंसर होगा, ठीक है। जब ये liquid को हम Solid में चेंज करते हैं, liquid, liquid मान लीजिए क्या है, ये हमारा ग्लास ऑफ वाटर, इसमें पानी है, तो ये क्या है हमारा glass of water, glass of water, ठीक है, ग्लास ऑफ वाटर है ये। उसके बाद इसको हमने चेंज कर दिया आइस क्यूब में, ठीक है, ये रहा हमारा भाई आइस क्यूब।
ठीक है, ये हमारा हो गया आइस क्यूब, इसको हमने आइस क्यूब में चेंज कर दिया, ठीक है। तो इसको हमने कि, किस प्रोसेस से किया होगा, इसको हमने किया होगा प्रोसेस के फ्रीजिंग से। हम इसको फ्रीज कर दिया होगा, हमने इसको ठंडे में रख दिया होगा, तो हमारा वाटर बर्फ बन गया। कि, किस प्रोसेस से किया होगा बताइए? Very good, freezing, F R double E Z I N G, freezing, ठीक है। नेक्स्ट है the process in which gas changes into liquid is known as, मतलब वैसा प्रोसेस जिसमें जो गैस है, ठीक है, वो liquid में चेंज हो जाए, उसको क्या कहते हैं? ऑन कूलिंग। किसके कारण? कूलिंग के कारण। तो वाला मैं प्रो, मैंने प्रोसेस बताया था ना, वाली प्रोसेस बताई थी ना कि ऊपर जाती है, शायद मैंने नहीं बताया, तो ऊपर जाके वो क्लाउड फॉर्म करती है, ये सब होता है, ठीक है। तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? पाँच सेकंड का टाइम देता हूँ, सोच के बताओ। तो time started now, one two three four five. हाँ, तो इसका आंसर होगा कंडेंसेशन, ठीक है। कैसे? ये गैस है, ये मान लीजिए हमारा, ये देखिए दिखाता हूँ, ये है हमारा गैस, ऐसे ऐसे रिलीज हो रहा है। गैस के लिए मैं इसको यूज़ करता हूँ तो आपका बेटर अंडरस्टैंडिंग हो पाएगी। ये देखिए, ये हमारी गैस है, ठीक है, ये क्या है हमारी गैस, ये हमारी गैस है, ठीक है। गैस हमारी को कलेक्ट, ओ हट गई, देखिए ये क्या है, फिर से मैं बना देता हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये गैस है, इसको हमको ये, ये क्या है बताओ बच्चों सभी लोग? वेरी गुड, ये है हमारी गैस, ये क्या है हमारी गैस। तो हमने गैस को कन्वर्ट कर दिया, आ, हमने गैस को किसमें कन्वर्ट कर दिया, आ, बताओ? हमने गैस को कन्वर्ट कर दिया किसमें? Liquid के फॉर्म में उसको कलेक्ट करके। किसके कारण liquid फॉर्म में कल, आ, कर दिया हमने, किसके कारण? कूलिंग के, कूलिंग की मदद से। किसकी मदद से? कूलिंग की मदद से। बताओ किसकी मदद से? वेरी गुड, कूलिंग, ठीक है, किसकी मदद है? कूलिंग की मदद से हमने उसको कर दिया कन्वर्ट, ठीक है। तो उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे? उस प्रोसेस को हम बोलेंगे कंडन, मैं इसको साफ करता हूँ, अब देखिए, अब लिखता हूँ, उसको हम लोग कहेंगे कंडन, बताओ भाई, कंडेंसेशन। स्पेलिंग एक बार मैच कर लो, C O N D E N S A T I O N, ये है इसकी स्पेलिंग। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसको हम लोग कंडेंसेशन बोलते हैं, ठीक है भाई। इस प्रोसेस को हम लोग कंडेंसेशन बोलते हैं। अब नेक्स्ट हमारा फोर्थ नंबर, फोर्थ क्या है? The substance that dissolve is known as, मतलब वैसा सब्सटेंस जो डिसॉल्व हो वो क्या कहलाता है भाई? देखो फिर से समझो, मतलब वैसा सब्सटेंस जो किसी चीज़ में डिसॉल्व हो, ठीक है, ये क्या होगा? इसका बताओ भाई, सभी लोग बताओ, ये तो बहुत इजी है। वेरी गुड, सभी लोग का आंसर सही है, वो होगा सॉल्यूट। ठीक है, फोर्थ का आंसर क्या होगा? सॉल्यूट। मतलब सॉल्यूट वैसा चीज होता है जो डिजोल्व होता है liquid में या फिर किसी भी चीज में। फिफ्थ है together solute and solvent form of, ये सॉल्यूट और सॉल्वेंट को मिला के क्या बनता है सभी लोग बताओ। इसका तो सबको मुंह पे आंसर इसका रहना चाहिए, इसका होगा सॉल्यूशन। इसका आंसर क्या होगा? जब सॉल्यूट और सॉल्वेंट मिल जाते हैं, मतलब जैसे चीनी और पानी दोनों मिल जाएं, ठीक है, दोनों टुगेदर हो जाएं, तो वो क्या फॉर्म करेंगे? सॉल्यूशन। दोनों मिलके सॉल्यूशन बन जाएंगे। नेक्स्ट हमारा ठीक है, कीवर्ड्स डिस्कस कर लेते हैं। पहला है matter. Matter anything occupy space and has mass, मतलब वैसी कोई भी चीज़ जो स्पेस ऑक्यूपाई करे और उसका कुछ मास हो। सॉल्वेंट, इस सॉल्वेंट का होगा the substance in which the solute dissolve, मतलब ऐसा सब्सटेंस जिसमें कुछ डिसॉल्व किया जा रहा है सॉल्यूट। उसके बाद है सॉल्वेंट, फिर से हमने सॉल्यूवेंट कर लिया, सॉल्यूट कर लिया, सॉल्यूशन। ठीक है, तो सॉल्यूशन का होगा two or more substances mix together, जब दो और दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस मिल जाते हैं such that they are evenly distributed, और वो इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाते हैं तो सॉल्यूशन बन जाता है। नेक्स्ट है हमारी समरी। समरी करते हैं। Anything occupy space and has mass is known as matter, मतलब वह ऐसी चीज़ जो ऑक्यूपाई स्पेस करे और उसका कुछ मास हो। Matter is made up of tiny particle known as molecule, मतलब वैसा मैटर जो मैटर, ये समरी इंपॉर्टेंट होता है, कर लीजिएगा। मैटर क्या होता है? Anything that occupies space and has mass, मतलब मैटर वो नहीं, मैटर ये नहीं होता है, matter is made up of particle known as molecules, मतलब मैटर छोटे पार्टिकल से बना होता है जो मॉलिक्यूल्स कहलाते हैं। Arrangement of molecule in solid and gas vary, arrangement जो होते हैं मॉलिक्यूल Solid liquid और गैस के बिल्कुल भी मैच नहीं करते हैं। Solid liquid and gas are the three state of matter, जो Solid liquid gas होते हैं वो थ्री स्टेट ऑफ मैटर होते हैं। नेक्स्ट आते हैं हम लोग Objective Type Question पे। Objective Type Question है नेक्स्ट हमारा। In dash molecules are very closely packed, बहुत क्लोजली पैक्ड होते हैं, ठीक है, क्लोजली पैक्ड, बहुत पास पास में चिपक के पैक किए रहते हैं, तो इसका आंसर होगा Solid. ठीक है, गैस नहीं होगा, ना ही liquid होगा, ना ही नॉन ऑफ दिस होगा, solid. Which of the following is matter, इनमें से मैटर कौन है? शैडो, सॉन्ग, वॉइस, तो इसका होगा शैडो, नहीं sorry, following is matter, matter कौन है इसमें शैडो नहीं होगा, इसका होगा हमारी ship. Which of the following have the weakest force of attraction between the molecules, इसका होगा स्मोक, क्योंकि स्मोक गैस होता है उसमें बहुत कम अट्रैक्शन होता है। तो substance that dissolve in the liquid is known as, मतलब वैसा सब्सटेंस जो Liquid में डिसॉल्व किया जाता है, वो होगा ये मतलब सॉल्यूट ठीक है सॉल्यूट होगा वो। नेक्स्ट है when two or more substances are mix together जब दो और दो से ज़्यादा सब्सटेंस एक साथ मिल जाते हैं such they are evenly distributed और वो एक साथ डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं तो क्या बनता है? सॉल्वेंट तो नहीं बनता सॉल्यूट भी नहीं बनता नॉन ऑफ़ दिस भी नहीं बनता, क्या बनता है? बताओ सभी लोग। वेरी गुड आंसर होगा सॉल्यूशन ठीक है? अब नेक्स्ट आते हैं। स्टेट ट्रू और फॉल्स पहला है matter is anything that occupies space मतलब मैटर वैसा कुछ होता है जो ऑक्यूपाई करता है स्पेस तो इसका होगा ट्रू ये सही बात है बिल्कुल। Tea is non matter tea है वो नॉन मैटर होता है, इसका होगा फॉल्स टी नॉन मैटर नहीं होता है gas is matter gas matter होती है थ्री स्टेट ऑफ़ मैटर है तो ये भी होती है। Salt does not dissolve completely in water जो सॉल्ट है जो सॉल्ट है, वो अपने आप को पूरी तरीके से वाटर में डिजोल्व नहीं कर पाता है। तो ये होगा फॉल्स पूरी तरीके से वो सॉल्ट कर लेता है। Solid and liquid are the only state of matter जो Solid एंड Liquid है, एक ही ये, यही स्टेट ऑफ़ मैटर है तो गैस कहाँ गया? तो भाई ये फॉल्स होगा। तो पहला होगा सही, दूसरा भी गलत, तीसरा होगा तीसरा होगा हमारा सही, चौथा होगा हमारा गलत, पांचवा भी गलत। नेक्स्ट आते हैं write solid liquid gas under the matching molecules तो ये भाई तो मैंने पढ़ा दिया, आप खुद से कर लोगे। अब हम अपने क्वेश्चन आंसर की तरफ़ आते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर इस इस वाले चैप्टर में दिए गए लॉन्ग आंसर क्वेश्चन नहीं है, ठीक है? तो अभी हम सिर्फ़ शॉर्ट ही आंसर क्वेश्चन करने वाले हैं। What is matter matter होता क्या है? ठीक है तो आप जल्दी से बोल दोगे matter is anything that occupies space and has mass is known as called is called matter मतलब कोई भी वैसी चीज़ जो क्या ऑक्यूपाई करे, क्या घेरे स्पेस ले और उसका कुछ मास मतलब उसका कुछ वेट हो, वैसी कोई भी चीज़ वो मैटर कहला जाएगी, चाहे वो इंसान हो, जानवर हो, ठीक है? आपकी मोबाइल हो गई, आपकी रिमोट कंट्रोल कार हो गई, ठीक है? आपके, आपका बंगला हो गया, आपके पेंसिल बॉक्स हो गई, ठीक है? आपके लैपटॉप हो गया, ये सब क्या है? ये सभी मैटर हैं, ठीक है? बी है name two thing that are non matter ऐसी दो चीज़ों का नाम लिखिए जो कि नॉन मैटर है, ठीक है? तो इसका क्या होगा? इसका होगा music and fire are non matter जो म्यूज़िक और फायर है वो क्या है? नॉन मैटर है, ठीक है? दो ये नॉन मैटर के नाम होगा। डिफाइन कंडेंसेशन कंडेंसेशन डिफाइन करना है। The process in which gas changes in liquid and on cooling is known as condensation मतलब वैसा प्रोसेस जिसमें क्या हो, गैस चेंज हो Liquid में, किस, किसके कारण? कूलिंग के कारण वो क्या कहलाता है? ये तो भाई हमने अभी पढ़ा था, ये इसका तो आंसर सब बच्चे बताएँगे। तो इसका आंसर होगा, बताओ भाई जल्दी जल्दी, वेरी गुड, इसका तो आंसर सब बच्चों को पता है, इसका आंसर होगा कंडेंसेशन, ठीक है, वेरी गुड, सबका आंसर करेक्ट है, कंडेंसेशन।
नेक्स्ट है डिफाइन सॉल्यूशन। सॉल्यूशन को डिफाइन करना है। Two or more substances mix together such as thing are evenly distributed make a solution. मतलब दो या फिर दो से ज़्यादा चीज़ जब मिल जाती हैं और वो इवनली मतलब बराबर बराबर डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाती हैं तो वो क्या मेक कर देती हैं सॉल्यूशन। ठीक है, name any substances that is use as solute, मतलब ऐसा सब्सटेंस का नाम लिखना है जो कि सॉल्यूट हो, मतलब सॉल्यूट है। हाँ, सॉल्यूट क्या होता है, जो कि किसी चीज़ में डिजॉल्व हो जाए ईजिली। तो इसका होगा sugar and salt is use as solute, जो शुगर सॉल्ट है वो सॉल्यूट में होता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक पिक्चर भी बनानी है, Solid आपको पिक्चर भी एक बनानी है बहुत अच्छी सी, कि मैंने तो आपके लिए बना दी है। ठीक है, तो ये हमारा Solid liquid gas. ठीक है, आप वो लिखोगे और तीनों सेट ऑफ मैटर लिखोगे। तो ये पहला लिखोगे, लिखोगे पहला लिखोगे, ये आपको ऐसे ही लिखना है कि ये फिक्स होते हैं कि नहीं होते हैं, इनका क्या वॉल्यूम होता है, क्या से ये फिक्स होते हैं कि नहीं होते हैं, क्या इनका शेप एंड साइज होता है, वॉल्यूम क्या होता है, ये सब आपको खुद ही से लिखना है। तो ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को करिएगा लाइक और चैनल को यहाँ पे चैप्टर कंप्लीट होता है। ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को करिएगा लाइक और चैनल को करिएगा सब्सक्राइब। मैं आपके लिए ऐसी लेटेस्ट वीडियो लेके आते रहूँगा। इसको अपने तमाम पढ़ाई के ग्रुप में भेजिएगा, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, टेलीग्राम, जहाँ पे भी पॉसिबल आपके लिए इस वीडियो को पहुँचाइए। एक क्लिक से हज़ारों बच्चों की मदद हो जाती है। तो करने में क्या जाता है। Meet you again with the next chapter. Love you all, good bye.